असत्य पर सत्य की जीत का पर्व विजयदशमी पर्व बड़े ही हर्ष एवं उल्लास के साथ मनाया गया। इस वर्ष कोरोना काल के कारण 10 फीट का रावण दहन किया गया। समिति के द्वारा सरकार की सभी गाइडलाइनों का पालन करते हुए रावण दहन का कार्यक्रम संपन्न किया गया। चरौदा एकता मंच दशहरा पूजा समिति द्वारा बिना अतिथि के ही रावण दहन किया गया। समिति के द्वारा 10 फीट के रावण का पुतला निर्माण किया गया था। समय अनुसार रावण के पुतले को बुराई के प्रतीक मानते हुए दहन किया गया। विजयादशमी पर्व में एक ओर जहां कोरोना का प्रकोप था तो दूसरी ओर आम जनमानस में उमंग उत्साह में कोई कमी नजर नहीं आ रही थी। पूर्व की अपेक्षा भीड़ कम थी। रंग बिरंगी आतिशबाजी से सारा आकाश रंगीन हो गया था। आयोजनकर्ता सुप्रीम टेम्भकर ने बताया कि यह आयोजन का छठवां वर्ष है। पूर्व में यहां अतिथि के रूप में मुख्यमंत्री भूपेश बघेल शामिल होते रहे हैं। इस वर्ष कोरोना के कारण रावण दहन कार्यक्रम में शामिल नहीं हो पाए हैं। बिना अतिथि के ही वेंकट रमना ने रावण का दहन किया। रावण दहन के बाद सभी आमजनों ने एक दूसरे को दशहरा पर्व की बधाइयां दी। घर पहुंचने के बाद भगवान श्री राम के बतौर महिलाएं, माता एवं बहनों ने पूजा अर्चना कर आरती उतार कर लंबी आयु की कामनाएं करते हुए भेंट स्वरूप एक दूसरे को सोन पत्ती भेंट की। भारतवर्ष त्योहारों का देश है। कोरोना काल हो या ना हो, त्योहार के सामने सभी नतमस्तक हैं। यहाँ धर्म न जात पात, सभी धर्मों का त्योहार हर कोई उत्साह, उमंग और सादगी से मना रहे हैं और मनाते रहेंगे।